नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस पे बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो आज अपनी एक नई दौड़ स्टार्ट हो रही है। अब एक से जो सौ तक वाली दौड़ नहीं है, अब 101 से 200 की तरफ हम उड़ान भर रहे हैं। और कल सौवीं क्लास में आप सबने बहुत अच्छा साथ दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और कई स्टूडेंट्स कर रहे थे कि हज़ार स्टूडेंट नहीं हुए, सब चलता है। देखो, ये एक चीज़ बताती है कि सफलता इतनी आसानी से नहीं मिलती है, सफलता के लिए संघर्ष करना पड़ता है। आप जो सोच के चलते हो जरूरी थोड़ी है वैसा ही होगा, परिस्थितियां प्रतिकूल भी हो जाती है। तो यही अगर वैकेंसी का मौसम हो तो ये ढाई तीन हजार स्टूडेंट भी लाइव रहेंगे। वैकेंसी का मौसम नहीं है तो कुछ लोग नीरस रहते हैं। लेकिन ये वो समय है जब आप सचेत रहो, जब आप जागते रहो और इस समय का सदुपयोग करते रहो तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। ज्यादा बीच बीच में मैं आ रहा था, देख रहा था, एक बहुत अच्छा कमेंट था कि आप जितने लाइव आए, जो कंटिन्यू चलने वाले 500 स्टूडेंट थे लगभग, आप इतने सिलेक्शन दे दो ना तो भी बहुत बड़ी बात है, मैं समझूंगा मेरा हक आ गया। समझ रहे हो बात आप? आप सिलेक्शन की ओर बढ़ो, बाकी टेंशन मत लो। और जैसे कई बार बीच बीच में ऐसी क्लासेस आती है तब आप जी भर के कमेंट्स करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब क्लास चल रही हो उस वक्त आप जो हैं वो आराम से टॉपिक पे कंसंट्रेट करो। लास्ट में जो दो चार मिनट मिलते हैं उस वक्त आपको जो भी बात करनी है, रखनी है, वो रखो। एक दूसरे से चर्चा करनी है, कोई अपनी भावनाएं बतानी है कि सर अच्छी लगी क्लास, कोई कमी लगी, वो सब आप बता सकते हो, उसमें कोई आपत्ति नहीं है। ठीक है, तो आज हम चलते हैं उद्भव और विकास की इस पार्ट टू, हिंदी भाषा का उद्भव विकास सेकंड क्लास है। एक टेलीग्राम पे क्वेश्चन डाला था जो कल की क्लास हुई, तो हमारे मॉडरेटर जो हैं पूजा तिवारी मैडम हैं, वो उन्होंने क्वेश्चन वो इस तरह के क्वेश्चन बना के डाल रहे हैं, अच्छा लग रहा है, लेकिन उनसे यही कहना है कि एक ही क्वेश्चन डालें, ज्यादा ना बनाएं, ठीक है, और ऑप्शन चार ही दें, पांच छह ऑप्शन ना दें, है ना। तो इस ऑप्शन एक प्रश्न डाला था तो मेरे पास आया, बोला सर ये तो सारे के सारे जो हैं वो सही हैं, असंगत तो है ही नहीं। तो आपको प्रश्न ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। ये प्रश्न था कल की क्लास का है, और हम हम ऐसा करेंगे डेली की क्लास का क्वेश्चन डालेंगे और अगले दिन उसकी थोड़ी व्याख्या कर देंगे। अपभ्रंश के विषय में कौन सा कथन असंगत है, मतलब कि कौन सा ऐसा कथन है जो सत्य नहीं है, प्रश्न ये पूछ रहा था। रामचंद्र शुक्ल ने प्राकृत भाषा कहा है, तो ये मैंने कल की क्लास में बताया था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने पुरानी हिंदी कहा है, ये भी मैंने कल की क्लास में बताया था। किशोरीदास वाजपेयी ने नर्ण भाषा कहा है, ये भी मैंने कल की क्लास में बताया था। अपभ्रंश के अन्य नाम अवहट, अवहंस, देसी भाषा, ये भी मैंने कल की क्लास में बताया था। भोला शंकर ने हिंदी के आरंभिक रूप को अवहट कहा है, ये भी मैंने बात की थी कि देखो भोला शंकर और जो राहुल सांकृत्यायन लगभग एक सी बात करते हैं।
राहुल सांकृत्यायन ने पूर्ववर्ती अपभ्रंश को हिंदी कहकर पुकारा है। यहां स्टूडेंट मात खा गए, ये पूर्ववर्ती शब्द दे दिया। बहुत अच्छा प्रश्न था। जब स्टूडेंट्स ने कहा कि सर सारे राइट हैं, ये प्रश्न आपने गलत दे दिया, तब मैंने इस प्रश्न को पहले ढंग से पढ़ा, तब मेरे समझ में आया कि क्वेश्चन बनाने वाले ने बहुत अच्छा बनाया है। तो ये था, यहां शब्द होना चाहिए था परवर्ती, कि राहुल सांकृत्यायन ने परवर्ती अपभ्रंश को हिंदी कहकर पुकारा है, और उन्होंने दे दिया पूर्ववर्ती। बहुत माइनर जो अंतर था और आपका क्वेश्चन गलत हो गया। और वास्तव में अच्छा प्रश्न था, इस बात का सबूत देता हूं। देखिए, ये देखिए 1310 स्टूडेंट ने इसका आंसर दिया है अभी तक, उनमें से 9% पहला जो है उसे गलत बता रहे हैं, 5% इसे गलत बता रहे हैं, 27% ण ण भाषा को गलत बता रहे हैं। ये क्यों बता रहे हैं पता है? तुक्का, क्लास तो ली नहीं, पढ़ा है नहीं। अपभ्रंश को अन्य नाम अवंट वगैरह 11%, 19%, यानी देखा जाए तो सिर्फ 100 में से 29% स्टूडेंट ने सही आंसर दिया है। बाकी आप देख लीजिए कि कितना, लगभग इक्यासी, इक्यासी, इकहत्तर है ना, इकहत्तर प्रतिशत इसका गलत आंसर आया है। इसका मतलब ये प्रश्न वास्तव में अच्छा प्रश्न था। आप थोड़ा सा एक एक शब्द को पढ़ के फिर उत्तर देने का प्रयास करें। आज की क्लास ध्यान से पढ़ना, कल टेलीग्राम में एक क्वेश्चन जरूर डालेंगे, ठीक है। चलिए आज हम पढ़ेंगे हरियाणवी। तो हरियाणवी जो भाषा है इसके बारे में आप इतना ध्यान रखें। अब एकदम से आपके दिमाग में आएगा कि हरियाणवी को हम किस में रखेंगे, पश्चिमी में रखेंगे, इसमें रखें, इस तरह के दिमाग में आए तो नोट्स आप सबको अवेलेबल करवा रखे हैं हिंदी पॉइंट पे। प्रिंट आउट निकलवा लो जल्दी से जल्दी, जहां सस्ते निकल रहे हो वहां से निकलवा लो, कहीं कहीं महंगे बहुत हैं वहां से मत निकलो, दो चार दिन रुक के, और नोट्स साथ में लेके पढ़ो। इसे बांगरू या जाटू कहते हैं। बिल्कुल हरियाणा जाटों का क्षेत्र है और इसे बांगरू या जाटू कहते हैं। शुष्क उच्च भूमि, जाटू या बांगरू का अर्थ यानी शुष्क उच्च भूमि। इसके बारे में मैं आपको बताऊं तो यहां इस बोली में लोक साहित्य तो खूब मिलता है, लोक साहित्य प्रचुर मात्रा में मिलता है। भाई हरियाणवी जो है ना उसमें लोक साहित्य तो मिल जाता है, लेकिन अगर आपसे पूछें कि जो लिखित साहित्य जो है वो किस प्रकार का है, तो अगर बात करें हरियाणवी में तो लिखित लिखित साहित्य जो है ना वो अल्प मात्रा में ही प्राप्त होता है, यानी लिखित साहित्य आपको ज्यादा नहीं मिलेगा, आपको लोक साहित्य जो है वो प्रचुर मात्रा में मिल जाएगा, लेकिन लिखित साहित्य अपेक्षाकृत कम मिलता है। कहां कहां बोली जाती है? चंडीगढ़ है, पटियाला है, हिसार, अंबा, अंबाला, रोहतक, करनाल, जिंद, दिल्ली का देहाती इलाका, ये जो क्षेत्र हैं वहां पर हरियाणवी मुख्य रूप से बोली जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट खड़ी बोली, ये बोली कोई खड़ी नहीं है इसलिए खड़ी बोली, खड़ी धीरे धीरे बना है, पहले इसे खरी बोली कहा गया। खरी का मतलब होता था शुद्ध, ठीक है, और इस प्रकार से ये आ गई खड़ी बोली की तरफ, ठीक है। तो 1803 ईस्वी में के आस में नाम दिया था, आपको जानते ही हैं। ये सबसे पहले नाम कहां दिया गया? लल्लू लाल, लल्लू लाल की एक रचना है प्रेम सागर। लल्लू लाल की रचना है, उसका नाम है प्रेम सागर। उस प्रेम सागर की भूमिका में सबसे पहले खड़ी बोली शब्द का प्रयोग किया गया था, है ना। पढ़ा है ना लल्लू लाल वगैरह को, सदल मिश्र वगैरह। मूल नाम इसका है, खड़ी बोली को मूल नाम कौरवी है। राहुल सांकृत्यायन ने इसे कौरवी कहकर पुकारा है। इसे सौर सैनी का उत्तरी रूप कहा जाता है। यहां से अगर मान लो क्वेश्चन बने, वो क्या करेगा, सौर सैनी का दक्षिणी रूप कर देगा या पूर्वी रूप कर देगा और आपको कंफ्यूज कर देगा। अन्य नाम इसके और भी हैं, जैसे the vernacular literature of northern Hindustan कहकर पुकारा। तो वर्नाक्यूलर, ये वर्नाक्यूलर क्या था? ये वर्नाक्यूलर यानी खड़ी बोली। सर हिंदी, इसके देखिए उपनाम देखिए, हिंदुस्तानी, खरी बोली, रेखता, क्या रेखता, डिंगल, दक्षिणी, दक्षिणी, देहलवी, हिंदवी, ये सारे इसके अन्य, मतलब डिंगल भी सोचिए कुछ विद्वान, अब ये नाम आप कहोगे सर डिंगल खड़ी बोली थोड़ी, बिल्कुल सही बात है आपकी, लेकिन ये नाम अलग-अलग विद्वानों ने इसे अलग-अलग नाम से पुकारा है। बात समझ रहे हो? अलग-अलग विद्वानों ने इसे अलग-अलग नाम, जैसे मैं आपको बताऊं, आगे है क्या जगह, हाँ है, चलिए जैसे मैं आपको बताऊं कि, आ, सबसे पहले सुनीति कुमार चटर्जी, चलो यही बताता हूं मैं आपको, ये मिटा देता हूं, ठीक है, okay and now red, okay. जैसे इस खड़ी बोली के बारे में बता रहा हूं, जैसे जो सुनीति कुमार चटर्जी हैं, सुनीति कुमार, उन्होंने इसको कहा है कि ऐसी भाषा जो बिल्कुल सीधी है। क्या कहा है? ऐसी भाषा जो बिल्कुल सीधी है। जबकि कामता प्रसाद से पूछा कि भाई आप क्या कहोगे खड़ी बोली के बारे में, तो उन्होंने बोला कि वो भाषा जो एकदम कर्कश है। कामता प्रसाद ने क्या कहा कि जो भाषा एकदम कर्कश है। गिलक्राइस्ट से पूछा कि भाई आप बताओ, कुछ बताओगे क्या, तो गिलक्राइस्ट कहता है कि भाई खड़ी बोली का मतलब मैं तो ये समझता हूं कि जो बोली एकदम गंवारू है। क्या है? जो बोली एकदम गंवारू है। फिर बोला कि किशोरीदास वाजपेयी, किशोरी, किशोरीदास वाजपेयी, तो इन्होंने कहा खड़ी पाई। क्या बोला कि ये खड़ी पाई से संबंधित, खड़ी पाई से संबंधित है। और लगभग जितने भी विद्वान वो बोलते हैं कि खरी यानी खड़ी, यानी एक तरह से शुद्ध, यानी हिंदी का जो शुद्ध रूप है ना, वो है खड़ी बोली। अन्य वैज्ञानिकों ने जो इसे शुद्ध रूप कहकर पुकारा। तो इतने विद्वानों ने अलग अलग इसके अर्थ निकाले। इसी तरह से ये नाम भी अलग अलग विद्वानों द्वारा दिए गए हैं, इसलिए इसको रेख्ता नाम से भी जाना जाता है, दक्षिणी नाम से, देहलवी नाम से, हिंदवी नाम से, हिंदुस्तानी नाम से, सर हिंदी नाम से, इन नामों से भी इसको जाना जाता है। लेकिन इस खड़ी बोली का अगर पूछ लिया जाए कि खड़ी बोली का जो आदर्श रूप है, आदर्श और मानक रूप, अब कुछ स्टूडेंट्स क्या है, मानक को नहीं समझ पाते हैं कि ये मानक जो है ना, ये मानक क्या है। देखिए मानक को सबसे पहले मानक को समझो, फिर हम मानक भाषा पे आते हैं। मानक का मतलब ये होता है, जैसे मान लो आप जिस भी जिले से हो राजस्थान के, है ना, कोई बीकानेर से है, कोई अजमेर से, कोई, हर जिले में एक मार्केट है। बोला गुरुजी बिल्कुल है मार्केट। मार्केट पे कुछ ठेले वाले खुले में बिस्किट बेच रहे हैं, बेच रहे हैं कि नहीं बेच रहे हैं? बोला हाँ सर खुले में बिस्किट मिलते हैं, जिन पर मक्खियां जो है वो शौच आदि भी अच्छे से कर लेती है, एकदम बढ़िया तरीके से, है ना? हाँ बिल्कुल है सर, बिल्कुल ऐसा होता है खुले में, और वो ऐसे ऐसे करता रहता है। हम जाते हैं मार्केट, मतलब हम में मतलब आम जनता, और पाव पर बिस्किट, मैं उनकी मजदूरी नहीं मार रहा हूं, ठीक है, मैं बात को समझाने का प्रयास कर रहा हूं, मानक पे हूं मैं। बिस्किट आप ले आए, आपने बच्चों को खिलाए या आपने खाए, और बच्चों को उसको उस बिस्किट को खिलाने के बाद आप बीमार पड़ गए, तो आप अस्पताल में जाओ, आप कोई केस वगैरह नहीं कर सकते, आपको उसी बिस्किट से कोई बीमारी हुई है, आप कोई मतलब कंप्लेन नहीं कर सकते, यानी वो अमानक है, उसे मार्को नहीं मिला हुआ है। वहीं आपने ब्रिटानिया या फिर कोई कंपनी का बिस्किट लिया और उसको लेने के बाद आप बीमार पड़े, तो आप उस कंपनी पे केस कर सकते हो। आपको पता है फेयर एंड लवली भी बंद करवा दी थी लोगों ने, करवाई थी कि नहीं करवाई थी, है ना? तो वही बात है, कारण केस कर दिया कि भाई आपने जो इसकी शर्तें बताई और ये मानक है, मार्को मिला हुआ है, बढ़िया था, तो मैं इससे ही क्यों बीमार पड़ा। सेम ऐसे ही मानक, मानक को शुद्ध शुद्ध से मत लेना, ये भी बताता हूं। जैसे ये लिखा हुआ है हिंदी और एक लिख, आजकल लिखा हुआ मिलता है इस तरह से हिंदी मिलता है, बोला सर बिल्कुल मिलता है। तो अब यहां पे दो, कुछ स्टूडेंट कहते हैं ये शुद्ध है, ये अशुद्ध है। नहीं, गलत बात है, शुद्ध दोनों ही हैं, शुद्ध दोनों हैं, दोनों ही राइट हैं, लेकिन ये जो है ये मानक है। एक मानक का मतलब क्या होता है सर? मानक, मानक, मानक मतलब इसे सरकार द्वारा क्या किया गया है, जो हमारी जो भी राजभाषा आयोग वगैरह है उसका स्वीकृत किया गया है, यानी इसका क्या कर दिया, मानकीकरण कर दिया।
समझ आ गई बात? तो ये मानक है। तो इसका आदर्श और मानक रूप कहां बोला जाता है? मेरठ के आसपास का जो क्षेत्र है वहां पर मानक रूप है। दिल्ली है, मेरठ है, मुजफ्फरनगर है, सहारनपुर है, मुरादाबाद है, देहरादून है, बिजनौर है, रामपुर है। अब आपको क्या बनाने पड़ेगी? ट्रिक्स बनानी पड़ेगी। बोला सर आप ही बना दो ना, है ना, सब कुछ मैं ही कर लूं, पेपर भी आपकी जगह मैं ही दे आऊं, सिलेक्शन भी मैं करवा लूं, फिर आपकी पेमेंट भी मैं ले लूं, ऐसा नहीं चलेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। बोला सर ट्रिक्स बनाए कैसे? ट्रिक्स अभी आप देखते जाइए क्लास, मैं बताऊंगा ट्रिक्स कैसे बनानी है, ठीक है, लेकिन ये ट्रिक आप ही बनाओगे। खड़ी बोली का नामकरण लल्लू लाल ने प्रेम सागर की भूमिका में 1803 ईस्वी में किया था। कामता प्रसाद गुरु ने इसका खड़ी बोली का अर्थ कर्कश बताया है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। जॉन गिलक्राइस्ट मानक परिष्कृत या टकसाली भाषा कहकर पुकारते हैं, ये प्रश्न अच्छा बनता है। गिलक्राइस्ट ने इनको इसको टकसाली भाषा कहकर पुकारा है। गारसद तौसी, चंद्रबली पांडे और शुद्ध शूद्र प्रकृत या ठेठ, है ना, इसे चंद्रबली पांडे ने शूद्र प्रकृत या ठेठ कहकर, शूद्र थोड़ी कहा होगा, शुद्ध है ये। देखो क्या बस अर्थ का अनर्थ हो गया ना, मैंने कहा ये क्या हो गया, शुद्ध है। और अब मान लो ध्यान नहीं दें, आगे बढ़ जाएं तो कहते देंगे देखो गुरुजी गलत पढ़ा रहे हैं, ध्यान नहीं जाता कई बार। तो ये शुद्ध है, क्या है? शुद्ध। और ये है प्राकृत, क्या है? प्राकृत। और ये है ठेठ। तो गारसद तौसी और चंद्रबली पांडे ने इसका अर्थ बताया है शुद्ध, प्राकृत या फिर ठेठ। शुद्ध, प्राकृत या फिर क्या बताया है? ठेठ। ये इसके रूप बताए। मानक रूप कहां मिलता है? बोला मेरठ में मिलता है। खड़ी बोली का नामकरण कहां हुआ आपको बता दिया। कामता प्रसाद गुरु ने क्या कहा? कर्कश। सुनीति कुमार ने क्या कहा? सीधी। क्या कहा? सीधी। जबकि गंवारू कहकर किसने पुकारा था? गंवारू कहकर पुकारा था गिलक्राइस्ट ने। यहां पे गिलक्राइस्ट ने इसे टकसाली तो कहा ही है, साथ में क्या कहा है? गंवारू भी कहकर पुकारा है। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रथम खड़ी बोली का महाकाव्य प्रिय प्रवास जो किसका है? हरियोध का है। प्रश्न बहुत जोरदार बनते हैं। और प्रथम खड़ी बोली में रचित जो है, खड़ी बोली में रचित राम चरित, मतलब राम के चरित्र पर लिखा गया एक तरह से महाकाव्य, तो वहां पे उसका नाम क्या आ जाएगा? उसका नाम आ जाएगा साकेत। क्या आ जाएगा? साकेत। सबसे प्रसिद्ध रचना खड़ी बोली की उस समय की, मतलब खड़ी बोली आने के बाद सबसे प्रसिद्ध रचना कामायनी। सुनीति कुमार चटर्जी ने इसे सीधी तो कहा ही है, साथ में क्या कह दिया? जनपदीय हिंदुस्तानी भी कहकर पुकारा है। आपको पता है जब मैंने ये 2016 में नोट्स जब बनाए थे ना, तो हरदेव बाहरी की जो व्याकरण की किताब आती है ना, उसमें भी ये टॉपिक दे रखा है। वहां से पढ़ पढ़ के इसको कलेक्शन किया कि किसने क्या, इसीलिए तो ये थोड़े बिखरे हुए हैं।
इसीलिए थोड़े बिखरे हुए मिलते हैं। और जब अपनी किताब आएगी दीपावली तक उम्मीद है तैयार कर देंगे, फाइनल रूप दे देंगे उसको, ऑब्जेक्टिव सही। तो ऑब्जेक्टिव भी आदिकाल वगैरह के सबके डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ ऑब्जेक्टिव तैयार किए हैं, उनको चेक भी कर लिए कि उनमें अब कोई गलती नहीं है। तो यूं करके मतलब बिखरा हुआ रूप है, उसको समेट कर दे देंगे आपको, ठीक है। तो सुनी को, सुनीति कुमार चटर्जी ने इसको सीधी या जनपदीय हिंदुस्तानी कहकर पुकारा है। खड़ी बोली की तीन शैलियां मिलती है, तीन शैलियां, कितनी? तीन। एक हिंदुस्तानी शैली जिसे प्रेमचंद ने अपनाया था, जिसे हम यूं कह सकते हैं कि जिसे हम यूं कह सकते हैं कि खड़ी बोली तो थी, खड़ी बोली हिंदी तो थी, लेकिन हिंदी के साथ क्या थी? उर्दू मिश्रित थी। क्या थी? उर्दू मिश्रित। एक थी आर्य भाषा साहित्यिक हिंदी, जिसे हम कह सकते हैं संस्कृत, क्या कह सकते हैं? संस्कृत निष्ठ, संस्कृत निष्ठ जयशंकर प्रसाद की। और तीसरी शैली प्योर उर्दू की थी। कैसी थी? प्योर उर्दू की, संस्कृत निष्ठ हिंदी। तो खड़ी बोली की तीन शैलियां मानी जाती है। ये भी आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, और याद रख लोगे तो थोड़ा सा बढ़िया भी है। आगे आइए, अब आती है अवधी। क्या आती है? अवधी। अवधी का केंद्र कौन सा है? तो अवध या अयोध्या। ये फिजी जो देश है उस देश में अवधी बोली जाती है आज भी, ये बहुत बड़ी बात है। एक देश फिजी जहां पर अवधी बहुत बोली जाती है। इसके अन्य नाम है बैंसवाड़ी, कौसली, पूर्णी, ये इसके अन्य रूप हैं या नाम है, जो भी आप कहो, बैंसवाड़ी अवधी, कौसली अवधी, पूर्णी अवधी, है ना। आधुनिक अवधी कवि त्रिलोचन शास्त्री, सोनेट छंद वाले, जिन्होंने सोनेट छंद दिया था, वो त्रिलोचन शास्त्री। काव्य में अवधी को प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसको जाता है? सूफियों को। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। काव्य में सबसे पहले अवधी में काव्य रचना करने का जो श्रेय क्रेडिट जाता है वो जाता है सूफियों को। सूफियों ने अवधी को काव्य में जो है प्रतिष्ठित किया था। रामचरितमानस में अवधी में लिखा हुआ है, हम पढ़ते हैं, और हम यहां तक भी पढ़ते हैं कि साहब जो जायसी ने जो लिखा है ना, वो लिखा है ठेठ अवधी में। किसमें लिखा है? ठेठ अवधी। जबकि जो तुलसी ने लिखा है ना, वो लिखा है संस्कृत या परिष्कृत, संस्कृत निष्ठ, संस्कृत निष्ठ या परिष्कृत अवधी में लिखा है, यानी उनकी अवधि में संस्कृत के शब्द हैं। लेकिन इसके अलावा भी है कि अवधि के किस रूप में लिखा है, तो वो जो रामचरितमानस लिखा हुआ है वो बैसवाड़ी अवधि में लिखा हुआ है। किसमें लिखा हुआ है? बैसवाड़ी अवधि में लिखा गया है। सबसे पहले अवधि को काव्य में प्रतिष्ठित किया था सूफियों ने, लेकिन इस अवधि शब्द का प्रयोग, जैसे खड़ी बोली शब्द का प्रयोग लल्लू लाल ने किया, वैसे अवधि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? अमीर खुसरो ने किया था। किसने किया था? अमीर खुसरो ने किया था। अब छोटी-छोटी चीजें हैं लेकिन याद रखने लायक चीजें हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट भी साथ में है। आइए आगे चलते हैं।
ठीक है, अब ये देखो, अब कौशली आप कहोगे सर कौशली क्या है, तो अवध का जो पुराना नाम है ना, ये कौशल क्या है, अवध का पुराना नाम, पुराना नाम कौशली था। यानी अवधि को पहले किस नाम से जाना जाता था, कौशली नाम से जाना जाता, क्योंकि अवध का पुराना पुराना नाम क्या था, कौशल, और जो कौशल में बोली जाती है वो क्या कहलाई थी, कौशली कहलाई थी। ठीक है, अब पूर्णी, पूर्णी का मतलब क्या है, अब मान लो सपोज के सर ये पूर्णी जो आया इसके बारे में भी अगर आप बता दो तो थोड़ा बढ़िया रहेगा। तो तुलसी ने, तुलसी ने पूर्णी का मतलब गांव की भाषा क्या कहा है, जो गांव में जो अवधि बोली जाती है उस अवधि के लिए उन्होंने क्या कहा कि गांव की भाषा को पूर्णी कहा गया है। पूर्णी मतलब एक गांव विशेष की भाषा, मतलब गांव में जो अवधि का मतलब एक थोड़ा सा विकृत रूप कह सकते हैं उसे। आगे चलिए, बघेली। अब देखिए ट्रिक्स का खेल आता है, क्योंकि अब क्या है कि इतना याद करने लायक नहीं है। अब सिर्फ इतना ध्यान रखना है आपको कि बघेली जो है, बघेली बाघ है ना, पूर्व एबीसी, अवधि, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ये तीन आती है आपको पता है, पूर्वी हिंदी की है, अवधि, बघेली, छत्तीसगढ़ी। तो सबसे पहले बघेली जो है उसके आपको केंद्र याद रखना है, ज्यादा विशेष याद नहीं रखना है। तो केंद्र देखिए, आप देखिए इसका मुख्य तो है रीवा। क्या है इसका मुख्य केंद्र तो है, इसका मुख्य तो है रीवा। इसके अलावा सतना, शहडोल, मेहर, नागौद, जबलपुर है। नाडोल, बघेली, हाँ जबलपुर है, फबलपुर नहीं है। ये क्या है, जबलपुर है बघेली को। ठीक है, अब देखो इसे यूं मान लो आप बघेली के बारे में कि जो रीवा नदी के क्षेत्र, ये रीवा है ना, इस रीवा नदी के क्षेत्र के आसपास बोलने जाने के कारण इसे रिवाई भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, रिवाई। रीवा नदी के क्षेत्र के आसपास बोले जाने के कारण इसे रिवाई कहा जाता है। जबलपुर में भी ये बोली जाती है, ठीक है ना। और इसके अलावा एक चीज और बता सकता हूं आपको कि इस बघेली के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इसे दक्षिण, दक्षिण अवधि कहा जाता है, यानी दक्षिण भाषा, दक्षिण क्षेत्र की अवधि जो है वो यही है बघेली। बघेली को दक्षिण अवधि भी कहा जाता है। बस ये दो चीज ध्यान रखना, रीवा नदी के क्षेत्र के आसपास इसे रिवाई कहा जाता है और दक्षिण अवधि भी इसे कहा जाता है। अब इसकी ट्रिक लिखी हुई है साफ साफ, और ट्रिक क्या है कि रीस में ना डोल बघेली, इसे ज को यहां से डालो, ज तो रखना पड़ेगा, है ना। तो रीस में ना डो, अब ज साइलेंट ही रखो भाई, रीस में ना डोल बघेली, तो री से क्या हो जाएगा रिवाई, स से सतना, ना से नागोद, ज से जबलपुर और डोल शहडोल और बघेली, ठीक है, और मे से हो गया मेहर। तो बघेली को अगर आपको याद करना है तो बहुत इजी है, रीस में ना डोल बघेली, क्या है, रीस में ना डोल बघेली। भाई बाघ होता है ना, बाघ हमेशा रीस में डोलता रहता है, बाघ होता है ना जंगल में जो बाघ होता है वो रीस में डोलता रहता है, तो रीस में ना डोल बघेली, तो रीवा, सतना, मेहर, नादो, नागोद और जबलपुर, डोल, शहडोल और बघेली, बस ये आपको याद रख लेना। बघेली में इससे ज्यादा कुछ नहीं है, रीस में नाडोल बघेली दक्षिण अवधि कहा जाता है बस। छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी के अन्य नाम है लारिया या खलताही, खलताटी, ताटी तो नहीं होता, खलताही होना चाहिए छत्तीसगढ़ी को, खलताही, और खलताही भी ऐसे नहीं लिखा जाता, खल आधा है, खलताही क्या कहा जाता है, खलताही। तो अन्य नाम है इसके लारिया और खलताही, इसे खलताही कहकर भी संबोधित किया जाता है। लारिया भी इसी का नाम है, खलताही भी जो है वो इसी का नाम है, ल, ठीक है। अब देखिए इसकी ट्रिक कैसे है, बीरा छत्तीस कान दूं, बीरा छत्तीस कान दूं, बीरा छत्तीस कान दूं, छत्तीस कान होते तो नहीं है लेकिन ये दे रहा है बीरा छत्तीस। अब बीरा से आप मतलब दो चीज, बीरा भाई को भी बोलते हैं, बीरो भात भरण ने आयो है ना, तो बीरे रा छत्तीस कान दूं ऐसे, या बीरे को छत्तीस कान दूं ऐसे भी कर सकते हैं कि मारो बीरो भात भरने आयो तो बीरे ने छत्तीस कान दूं। खैर बी से हो जाएगा बिलासपुर, रा से हो जाएगा रायपुर, छत्तीस तो यहां पे छत्तीस से स से आप निकाल लो संबलपुर, कान, कान से आप काकेर और नंदगांव निकाल लो, और दू से निकाल लो दुर्ग। बहुत इजी है, बीरा छत्तीस कान दू, इससे आपको याद रहेगा। बी से बिलासपुर, रायपुर, स से स अपने क्या नाम है संबलपुर, कान से काकेर नंदगांव और दू से दुर्ग। तो छत्तीसगढ़ी के बारे में आप याद रख लो, बीरा छत्तीस कान दू। इसके अलावा आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, और कुछ तो क्या चुकेगा नहीं, बस इतना ही है। इसे कुछ किताबों में लरिया लिखा हुआ है, लारिया की जगह क्या लिखा हुआ है, लरिया। अब आइए भोजपुरी। भोजपुरी को ध्यान से पढ़ना, ये सबसे ज्यादा बोले जाने वाली बोली है। ये प्रश्न पेपर में आ भी चुका है और आगे भी आने के चांसेस रहते हैं कि सर्वाधिक बोली जाने वाली जो भाषा है वो क्या है, वो भोजपुरी है। भोजपुरी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था रेमंड ने, और भोजपुरी के एक बहुत बड़े कवि हैं भिखारी ठाकुर नाम से, जो विदेशिया नाम से जाने जाते हैं। इन्हों, इनको भोजपुरी का शेक्सपियर या भारतेंदु भी कहते हैं कि भोजपुरी का भारतेंदु या भोजपुरी का जो शेक्सपियर है वो कौन है, तो आप देख सकते हैं वो है भिखारी ठाकुर। आपको बता दूं इसी क्षेत्र से नागार्जुन भी इसी क्षेत्र से आते हैं, रेणु फणीश्वरनाथ रेणु भी इसी क्षेत्र से आते हैं, राहुल सांकृत्यायन भी जो है वो इसी क्षेत्र से आते हैं। यानी इससे आप समझ सकते हो कि इस बोली का कितना वर्चस्व है, इस क्षेत्र का कितना वर्चस्व है कि बड़े-बड़े विद्वान कवि नागार्जुन, फणीश्वरनाथ रेणु, सांकृत्यायन जैसे लोग भी यहीं से आते हैं। तो भिखारी ठाकुर को भोजपुरी का शेक्सपियर या भारतेंदु कहते हैं। सबसे ज्यादा बोली जाने वाली बोली यह भाषा है। इसके भी ट्रिक है, ये किन किन क्षेत्रों में प्रसिद्ध है। तो साब ने जोश में मिर्च का भोज गढ़ में रख लिया। क्या है? साब हैं। अब जहां भी आप स्कूल में जाओगे वहां एक साहब होंगे जिन्हें प्रिंसिपल साहब कहते हैं। तो साहब ने क्या किया, जोश में मिर्च का भोज, लाडू पेड़ों का भोज नहीं, मिर्च का भोज गढ़ में रख लिया। तो आप आराम से याद कर सकते हो। देखो सबसे पहले साब ने जोश में, साब ने जोश में मिर्च का भोज गढ़ में रख लिया, है ना। साब ने जोश में मिर्च का भोज गढ़ में रख लिया। याद हो गई? साब ने जोश में मिर्च का भोज गढ़ में रख लिया। साब मतलब शाहबाद और बनारस, जोश मतलब जौनपुर और सारण, जोश। मिर्च मतलब होता है चंपारण, मिर्च मतलब चंपारण। कि सर मी से कुछ नहीं है, मिर्च तो मैंने इंटरेस्टिंग के लिए बनाया, मिर्च होगी ना तो तीखापन रहेगा, तीखापन रहेगा ना तो मतलब थोड़ा सा चटपटा रहेगा, चटपटी चीज बहुत जल्दी याद होती है, होती है कि नहीं होती है? बिल्कुल होती है। तो मिर्च है चंपारण, भोज मिर्च का भोज, तो यहां पे है ये भोज से, अच्छा भोज से तो हो गया भोजपुरी, और गढ़ से हो गया आजमगढ़, आजाम लिखा हुआ है आजमगढ़, और रख से गोरखपुर, क्या ले लिया? गोरखपुर। तो आप इस तरह के ट्रिक्स अवधी, ब्रज और हरियाणवी उनमें भी बना सकते हो। थोड़ी हेल्प तो, मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी। तो साहब ने जोश में मिर्च का भोज गढ़ में रख लिया। अब आपको पता है जब आप फ्रेंड्स वगैरह बैठे हो और कहते हैं कि यह बताइए अरे ये कहाँ कहाँ बोली जाती है अरे भोजपुरी, तो कहेगा भोजपुरी वहां बोली जाती है। सारे सोचेंगे, दिमाग पे जोर डालेंगे। आपको क्या किस चीज पे जोर डालना है? आपको इस चीज पे जोर डालना है कि वो भोजन जो रखा था, भोज यानी भोज, भोज रखा था गढ़ में, तो एक तो आजमगढ़ हो गया, और भोज था मिर्च का, च से चंपारण थी, और साब थे, साब यानी शाहबाद थे, और बनारस था, और जोश में जौनपुर और सारण, जिसे सहारण, ये सारण नहीं है, ये सहारण है, ठीक है ना, सहारण, ठीक है, सारण में, और बस रख लिया गोरखपुर। तो आपको यही चीज याद करनी पड़ेगी, ठीक है। अब आते हैं राजस्थानी। अब राजस्थानी, राजस्थानी शौरसेनी अपभ्रंश, ये एक तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है राजस्थानी शौरसेनी। इसे उद्योतन सूरी ने कुवलयमाल में मरु भाषा कहकर पुकारा है। 18 देसी भाषाओं का नामोल्लेख किया है, जिसमें उन्होंने आ, मतलब मरु भाषा कहकर पुकारा है। कुवलयमाल ग्रंथ जो उद्योतन सूरी का है, बहुत प्रसिद्ध है, हम हिंदी साहित्य में पढ़ के आए हैं, तो उसमें मरु भाषा कहकर संबोधित किया है। डॉक्टर चटर्जी ने, डॉक्टर चटर्जी ने इसे सौराष्ट्री का रूप माना है। क्या माना है? सौराष्ट्री का रूप माना है। किसको? इसमें कुछ मिस हो गया मुझे लग रहा है, भोजपुरी आगे मुझे यहां बताना पड़ेगा, यहां पे कुछ मिस हुआ है, मैं आपको बताऊं, देखते हैं आगे है क्या, नहीं है, यहां पे कुछ मिस हुआ है भोजपुरी के बाद में है ना। चलो पहले ये पढ़ लो। डॉक्टर चटर्जी ने इसे सौराष्ट्र का रूप माना है। मोतीलाल मेनारिया, के एम मुंशी और महेश्वरी, ये तीनों इस भाषा को गुर्जर अपभ्रंश का मानते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, बात है, मतलब ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है। ये जो मोतीलाल, के एम मुंशी, महेश्वरी, ये तीनों से गुर्जर अपभ्रंश का मानते हैं। एक तो ये यहां पे कुछ मिस हो, भोजपुरी के बाद में अपने को पढ़नी चाहिए थी मगही। क्या पढ़नी चाहिए थी? मगही। आपके अगर नोट्स में तो लिखी हुई है शायद, यहां पीपीटी में एक पेज डिलीट हो गया होगा। मगही यानी आप यूं मान लो इसे, ये मागधी का विकसित रूप है। क्या है? मागधी का विकसित रूप माना जाता है। जो मगही भाषा है मागधी का विकसित रूप माना जाता है। और इसकी भी एक ट्रिक याद कर लो, हजारी कप लेकर पटना भाग गया। बहुत सिंपल सी है। क्या है ट्रिक है? हजारी कप लेकर पटना भाग गया। बहुत सिंपल ट्रिक है, हजारी कप लेकर पटना भाग गया। तो अब यहां ट्रिक कैसे बनेगी? हजारीबाग सिंपल है, हजारीबाग, ये लो साहब, ये हजारी जो कप लेकर पटना भाग गया था, इसमें एक तो आ गया हजारीबाग, दूसरा कप से क्या आ जाएगा? कप से एक तो आ जाएगा कटिहार और एक आ जाएगा पलागू। कटिहार जो क से आ जाएगा कटिहार, और एक प से शायद पलागू, पलागू कोई जगह है, पलागू है क्या कोई देख लेना, थोड़ा बहुत मिस। पटना तो पटना है ही, पटना तो इसका मुख्य केंद्र है। और भाग से आप समझ सकते हैं, आ, पटना भाग भागलपुर हो गया है ना, भाग से हो जाएगा पटना में भाग गया, में होना चाहिए, हाँ तो भाग से हो जाएगा भागलपुर। अब क्या रहा, में बाकी रहा, में से हो जाएगा मुंगेर, में से अपन ने बना लिया मुंगेर। तो ये मगही है, मगही को मागधी का विकसित रूप मानते हैं। मगही की ट्रिक है कि हजारी कप लेकर पटना में भाग गया। हजारीबाग, कटिहार, पलागू, पटना, भागलपुर, में से मुंगेर, ये हैं मगही के जिले। कौन से जिले हैं ये? मगही के जिले हैं। याद रखना, राजस्थानी जो है, राजस्थानी जो है, हाँ, राजस्थानी को मोतीलाल के मुंशी महेश्वरी गुर्जर अपभ्रंश का मानते हैं, जबकि इसे शौरसेनी अपभ्रंश की मानी जाती है। वैसे औसत रूप से हरदेव बारी वगैरह शौरसेनी से मानते हैं। और अपने चटर्जी जो हैं वो सौराष्ट्री का रूप मानते हैं इसके लिए। अब बात करते हैं मैथिली, है ना। मैथिली, मैथिली, मैथिली में यूं मान लीजिए इसे हिंदी की सबसे संपन्न बोली कहा जाता है। हिंदी की सबसे संपन्न बोली, हिंदी की सबसे संपन्न बोली जो है वो कौन सी है? मैथिली ही मानी जाती है, है ना। क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें क्रियाओं का, इसमें क्रियाओं का लिंग भेद नहीं होता, इसमें क्रियाओं का लिंग भेद नहीं होता, ये जरूर याद रखना। इसमें क्रियाओं का क्या नहीं होता, लिंग भेद नहीं होता है। अब आप कहोगे सर हमें तो ट्रिक बता दो, बस बाकी रहने दो। तो मैं पहले यहाँ पे मैथिली की ट्रिक बता देता हूं, एक बार ये नीचे लिख रहा हूं मैथिली। मैथिली की जो ट्रिक है तो आप नोट करना चाहें तो नोट कर लो। और वो ट्रिक है कि मैथिली ने कहा मुझसे मूंग भंगा पूर्णिया। मुझे ये सबसे अच्छी लगती है, ये सारी मेरी खुद की बनाई हुई है भाई, ऐसी अटपटी। वैसे ही सर ऐसी खराब ट्रिक आप ही बना सकते हो, दूसरा कोई बना भी नहीं सकता। हाँ, तो क्या मैंने क्या बोली कि मैथिली ने कहा मुझसे, मैथिली ने कहा मु ज से मु ग भ गा पूर्णिया, ये लीजिए, मुझसे मूंग भंगा पूर्णिया, मुझसे मूंग भगा पूर्णिया। मैथिली ने कहा मुझसे मूंग भंगा पूर्णिया। अब यहां पे मुझसे क्या हो जाएगा, मुजफ्फर, मुजफ्फरनगर हो गया, ये लीजिए पहला तो। अब मूंग से आप समझ गए होंगे मुंगेर, क्या हो जाएगा? मुंगेर। अब भंगा से निश्चित रूप से आप समझ जाओगे, समझ गए क्या? सही कर दिया, दरभंगा, दरभंगा। और पूर्णिया तो जगह है ही जहां पे आप जानते हो। तो मैथिली ने कहा मुझसे मूंग भंगा पूर्णिया, मुझसे मूंग भंगा पूर्णिया, मुझसे मूंग भंगा पूर्णिया। ये ट्रिक है मैथिली की। हो गई मैथिली की। अब देखिए वापस आते हैं अपन, वापस कहाँ आते हैं हम? राजस्थानी पढ़ रहे थे। राजस्थानी यानी सौरसेनी अपभ्रंश। राजस्थानी की भी कुछ और बोलियां मानी जाती है, जैसे राजस्थानी की सबसे पहले आती है मारवाड़ी, तो ये जोधपुर, बीकानेर, अजमेर, जैसलमेर, उदयपुर, नागौर। अब आपको इसमें देखिए ये, ये याद करने की जरूरत नहीं है, ये याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा नागौर याद करने की जरूरत नहीं है, जैसलमेर याद करने की जरूरत नहीं है, और नागौर अजमेर ये दोनों याद करने की जरूरत नहीं है, पाली जोधपुर के टच में याद करने की जरूरत नहीं है। आपको एक उदयपुर थोड़ा सा याद करना पड़ेगा और सिरोही याद करना पड़ेगा कि भाई यहां पर भी मारवाड़ी बोली जाती है। उसके बाद ढूंढाड़, ढूंढाड़ में ढूंढ का अर्थ होता है टिला, और जयपुर, इसे जयपुर या झाड़साही भी कहा जाता है। ये जयपुर, टोंक, डिग्गी, मालपुरा, ये तो आपको पता है साथ में आता है, डिग्गी, मालपुरा, किशनगढ़। अब अजमेर तो वहां आ रहा है लेकिन किशनगढ़ यहां आएगा। दौसा, अब अजमेर का जयपुर से टच वाला, जो जयपुर से टच वाला इलाका है, जयपुर से लगा इलाके में ढूंढाड़ी बोली जाती है, जबकि इधर नागौर से जो टच इलाका है उसमें मारवाड़ी बोली जाती है। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, ये तो अपनी खुद की बोलियां हैं। इसकी एक शाखा जो है हाड़ौती है, इसकी एक शाखा जो है वो हाड़ौती है। अब जैसे जब भी राजस्थानी भाषा की मान्यता की बात आती है ना, तब पता नहीं क्यों, मतलब कौन सी मानसिकता है। देखो अभी आ, मतलब राजस्थान कहते हैं मरु प्रदेश वगैरह बनेगा, तो बातें हो रही है, ठीक है। तो अब सबके अलग अलग समर्थन होते हैं, कोई कहता है नहीं इससे विकास होगा वगैरह, लेकिन राजस्थान, राजस्थान मतलब गर्व जो फील होता है वो गर्व कहाँ जाएगा। और सबसे बड़ी बात मुझे ये चिंता, मैं कोई ना तो पक्ष में बोल रहा हूं ना विपक्ष में, लेकिन एक व्यक्तिगत राय होती है। जैसे इंडिया और भारत, तो अब मतलब ये है कि इंडिया और भारत में से कौन सा श्रेष्ठ है। निश्चित रूप से जो सबसे पहले लाइन लिखी हुई इंडिया that is Bharat, मतलब इंडिया जो कि भारत नाम से भी जाना जाता है, ये कितनी गलत बात है। भारत जो कि इंडिया नाम से जाना जाता है, ये हो तब तो अच्छा लगे, कोई बात नहीं, दोनों नामों का विरोध नहीं है, लेकिन प्राथमिकता पूछे तो बिल्कुल भारत को, कि भारत जो इंडिया नाम से जाना जाता है। जैसे आपका नाम है, आपका नाम कागजी नाम है कि जैसे मीनाक्षी है, मोहन है, सुरेश है, श्रीराम है, ठीक है, जो भी नाम है। श्रीराम जिसका घर पे कुछ और नाम होगा तो श्रीराम जैसे मन्नू नाम से जाना जाता है, है ना, मीनाक्षी जैसे मीनू नाम से जानी जाती है, तो ये तो मीनू जो मीनाक्षी नाम से जानी जाती है, ऐसा थोड़ी होगा। तो वही चीज हो गई ना।
आप निश्चित रूप से हम क्या है कि कई बार कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जिनमें बोल नहीं सकते हैं, लेकिन एक व्यक्तिगत राय जरूर होती है। वही बात है कि जब राजस्थानी भाषा की मान्यता को आती है तो पता नहीं कौन सी राजनीति है जो इन लोगों को अलग कर देती है। कुछ कमेंट मैंने देखे थे, मैंने भी एक बार सब कहा था तो बोला कि अच्छा राजस्थानी का मतलब आपका ध्यान मारवाड़ी की तरफ जाता है। ऐसा कुछ नहीं होता। हमने अभी क्या पढ़ा कि सर्वाधिक साहित्य भोजपुरी में लिखा गया, सबसे सर्वाधिक क्षेत्र में बोली जाने वाली, तो किसी में सबसे ज्यादा साहित्य लिखा गया, लेकिन आप हाड़ौती वगैरह को कैसे भूल सकते हो? हाड़ौती क्षेत्र में आपको पता है राज्य कवि सूर्यमल मीसण जैसे हुए हैं, है ना? तो उन कवियों को वंश, उन कवियों को कैसे भूला जा सकता है? नहीं भूला जा सकता। सबका अलग अलग साहित्य लिखा हुआ है और सबको मिलकर राजस्थानी बनती है, किसी एक को नहीं। हाँ, किसी भाषा का साहित्य थोड़ा ज्यादा होगा, किसी का कम होगा, लेकिन होगा सबका मिलजुल कर। पता नहीं। और बात क्या पता है, जब सही लोग बोलते नहीं है ना, जब सही लोग बोलते नहीं है ना, तो कुछ चुनिंदा लोग जो होते हैं ना, वो राजनीति करते हैं, वो फायदा उठाते हैं, और वो जो सही लोग हैं ना, वो तो घरों में बैठे, तब वो अपनी राजनीति की रोटियां सेकते हैं। बाकी राजस्थानी मतलब हम सबकी राजस्थानी, चाहे वो आ, कहता है ना कि ऊपर गंगानगर से लेकर, अब ऐसे तो गंगानगर मानगढ़ वाले उनके पंजाबी टच में आएगी तो थोड़ी वो पंजाबी बोलेंगे, तो इसका मतलब ये थोड़ी उनको दरकिनार कर दिया गया। फिर भी पता नहीं कि नहीं नहीं आप तो मारवाड़ी, अरे ऐसा कुछ नहीं है। आप जहां रहोगे उसकी सीकर झुंझुनू साइड थोड़ी थोड़ी सी बोली ऐसे मतलब कर्कश बोली है, बीकानेर की थोड़ी, जोधपुर पाली वाली और मीठी मान जाती है। तो ये हमारे विविध रूप हैं, लेकिन हम हैं एक ही। इस बात को तो कोई प्रचार करता नहीं है, बंटवारा कर देता है इनके बीच में। कितना मतलब गलत चल रहा है। ठीक है, मेवाती, मेवाती क्या हम मेवात को भूल सकते हैं? यार हमारा क्षेत्र है, कैसे भूल जाएंगे? अलवर, भरतपुर, गुड़गांव, करनाल। अब देखिए ये मेवात हमारा, लेकिन गुड़गांव करनाल वाला क्षेत्र भी मेवात में आता है। ये इन क्षेत्रों में मेवाती बोली जाती है। ठीक है, तो अब मान लो कह देंगे इन पे तो इनकी भाषा का प्रभाव है, इनका साहित्य तो लिखा हुआ ही नहीं गया, इनका साहित्य उस साइड चला गया। अरे फिर भी क्या हुआ, राजस्थान राजस्थान, उसमें कौन सा मेवातियों कहेंगे कि आज आज के बाद आप बोलोगे नहीं आप अलवर वाले, ऐसा थोड़ी होता है। ठीक है, देश में चल रहा है। मालवी, मालवी यानी इसे दक्षिण राजस्थानी कहा जाता है, दक्षिण क्षेत्र वाली, जो उदयपुर के कुछ भाग में, चित्तौड़गढ़, इंदौर, अब देखिए इंदौर, रतलाम, ठीक है, भोपाल, देवास, होशंगाबाद, उज्जैन, झालावाड़ के कुछ क्षेत्रों में, बताइए इतने तो बाहर बोल जाती हैं, भोपाल, देवास, होशंगाबाद, उज्जैन और इंदौर, रतलाम, यानी आधा तो मध्य प्रदेश और आधा राजस्थान। तब मतलब कुछ हिस्सा राजस्थान का, कुछ हिस्सा मध्य प्रदेश का, वहां मालवी बोली जाती है। तो क्या मालवी, अब मान लो मालवी में थोड़ा कम साहित्य लिखा गया, तो हम मालवी को, मान लो जो मालवी को कोई छोड़ा थोड़ी जाएगा, छोड़ थोड़ी सकते हैं, बिल्कुल नहीं छोड़ सकते। ऐसे ही ये क्या है, पटना हजारी, अच्छा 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 अच्छा, ये यहां पे आ गई मगही, है ना, ये आ गई मगही। पटना हजारी कप ले भागे, है ना, तो पटना हजारीबाग कप से कटिहार और पलागू और मुंगेर और भागलपुर। खैर मेरी वाली वो ट्रिक याद कर लेना पहले जो मैंने लिखा दी। मैथिली ने कहा मुझको मूंग भंगा पूर्णिया, ये बातें मैंने पहले बता दी, ये यहां गलती से इन्होंने टाइप कर दी, पांच छह नंबर पर नहीं आएगी ये, तो यहां तक चार में ही रहेगी, ठीक है। अब आइए कुछ पश्चिमी पहाड़ी, जैसे नेपाली शिमला, ने, शिमला की धर्म, अच्छा ट्रिक है, नेपाली शिमला की धर्म मंडी कुल्लू ने, नेपाली शिमला की धर्म मंडी कुल्लू ने जॉन के सिर पर रख दी, पर पर रख दी। नेपाली पश्चिम पहाड़ी है, मोस्टली नेपाल में बोली जाती है, इसे नेपाली भी बोला जाता है, पश्चिमी पहाड़ी को नेपाली भी बोला जाता है। क्या लिखा हुआ है? पश्चिमी पहाड़ी को नेपाली भी बोला जाता है। शिमला की धर्म मंडी कुल्लू ने, शिमला की धर्म मंडी कुल्लू ने जॉन के सिर पर रख दी। क्या ट्रिक है? शिमला की धर्म मंडी, जो शिमला की जो धर्म मंडी है, कुल्लू ने जॉन के सिर पर रख दी। अब समझ आ जाएगा आपके, ठीक है। शिमला की धर्म मंडी कुल्लू ने जॉन के सिर पर रख दी। अब इससे क्या ट्रिक निकली? इससे यह ट्रिक निकली कि शिमला तो आई गई, धर्म से धर्मशाला, तो ये आगे धर्म से धर्मशाला, मंडी से मंडी, कुल्लू से कुल्लू, है ना, और कुल्लू ने, अच्छा मंडी ये चंबा, ये कहां से आ गई फिर? धर्मशाला, धर्म मंडी, नेपाल, धर्मशाला, धर्म से धर्मशाला, मंडी, अच्छा चंबा, ठीक है। कुल्लू ने जॉन यानी जॉन सर, जॉन यानी जॉन सर, और सिर से सिरमौर पर रख दी। तो यहां पे क्या हो गया, इसे नेपाली बोला जाता है। शिमला है, कुल्लू है, मंडी है, धर्मशाला है, और अपने चंबा है, जौनसर है और सिरमौर, ये कुछ जगह हैं जहां पर पश्चिमी पहाड़ी बोली जाती है। फिर आती है मध्यवर्ती पहाड़ी, इसमें दो भागों में बांटा जाता है, कुमायूनी और गढ़वाली। तो कुमायूनी वो है जो उत्तराखंड के नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा, अल्मोड़ा और पिथौरा गांव में बोली जाती है। इसके क्षेत्र याद रखना, उत्तराखंड के नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा और पिथौरा गांव में बोली जाती है, वो है कुमारी, कुमायूनी। तो कुमा यहां पर क्या है, अब क्षेत्र पूछे जाएंगे पेपर में, अगर थ्योरी आएगी तो ब्रज, अवधि, खड़ी बोली तक पूछी जा, जा सकती है, बाकी आपको क्षेत्र पूछे जाएंगे। तो उत्तराखंड के नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा और पिथौरा गांव में बोली जाती है। गढ़वाली जो है वो बद्रीनाथ, चंबोली, चंबोली, उत्तरकाशी है ना, उत्तरकाशी, टिहरी गढ़, टिहरी गढ़वाल, ये जो क्षेत्र है ये गढ़वाली का है। बद्रीनाथ में गढ़वाली, मतलब आप समझ लोगे ना तो भी बद्रीनाथ में गढ़वाली बोली जाती है। चंबोली ये भी ऊपर है, बद्रीनाथ के पास गढ़वाली है। उत्तरकाशी ये भी वही है, गढ़वाली है। टिहरी गढ़वाल, ये तो गढ़वाल नाम आ गया वहीं पर है। कुमायूनी जो है वो नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा और पिथौरा गांव, ये थोड़े नीचे क्षेत्र में है, जबकि उससे ऊपर गढ़वाली है, टिहरी गढ़वाल है, बद्रीनाथ है, चंबोली है, उत्तरकाशी है, ये जगह। तो बस अब और क्या याद करना, और ऐसा कुछ नहीं है जो इनकी भाषा मेन कौन सी बोली कहाँ बोली जाती है, इसको लेकर एक तो थोड़ा सा विशेष ध्यान रखो। दूसरा, किसे दक्षिण अवधि कहा जाता है, किसे मतलब अवधि के जो है दूसरे नाम क्या क्या हैं, ब्रज के अन्य नाम क्या क्या हैं, खड़ी बोली का प्रयोग सबसे पहले किसने किया, कुछ बेसिक जो चीजें हैं उनको याद रखो। प्रश्न लगभग यहीं से आ जाते हैं। बहुत सबसे ज्यादा क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है, निम्न में से बघेली कहाँ नहीं बोली जाएगी, छत्तीसगढ़ी कहाँ बोली जाती है, इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे और ये क्वेश्चन आप लोगों के सही होने चाहिए। तो ये आज दूसरी क्लास है जिसमें काफी कुछ जो है आपको क्लियर करवा दिया। मेहनत थोड़ी बहुत आपको घर पे करनी ही पड़ेगी। मैं तो आपको डेली क्लास देकर मार्गदर्शन कर सकता हूं, और ये है कि बहुत जल्द जो है वो मैं टेस्ट के माध्यम से आपका मूल्यांकन भी करवा करवाऊंगा और ये पूरा हो जाए। अब आ, कल राजभाषा और राष्ट्रभाषा को लेकर क्लास है, हो सकता है कल एक ही क्लास लूं। अच्छा सॉरी, कल तो हो सकता है मैं छुट्टी भी रख लूं, कल क्लास नहीं, कल तो मैं लाइव आने की सोच रहा हूं। कल किसी चीज़ को लेकर मुझे लाइव आना पड़ेगा, कुछ स्पेशल जानकारी को लेकर, और ज़रूरी भी है, तो परसों दूंगा फिर राजभाषा वाली क्लास। कल अपन लाइव भी मिलेंगे, रात को नौ बजे अपन मिलेंगे लाइव, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ओके। तो हिंदी पॉइंट पर टेस्ट देना, कल टेस्ट अपलोड हो जाएगा। जैसे रीतिकाल के टेस्ट के बारे में मैंने कहा था बहुत जोरदार टेस्ट है, वैसे कल जो टेस्ट अपलोड होगा जो आधुनिक काल में, आधुनिक काल में आ, कल है भारतेंदु, द्विवेदी और छायावाद, इन तीनों का एक टेस्ट आएगा, सौ क्वेश्चन है उसमें, और बहुत बहुत जबरदस्त टेस्ट होगा, बहुत बहुत जबरदस्त टेस्ट होगा, आपको आनंद आएगा। क्योंकि हर एक टेस्ट छोटा देता हूं मैं और उससे जस्ट अगला टेस्ट थोड़ा बढ़िया देता हूं, बढ़िया मतलब क्वेश्चन अच्छे, क्योंकि जो सेकंड नंबर पे देता हूं ना वो टेस्ट वही होता है जो ऑफलाइन में यहां हो जाता है ना, ऑफलाइन में जो टेस्ट होता है ना उसी टेस्ट को मैं ऑनलाइन दे देता हूं, ताकि मेरे पढ़ने वाले स्टूडेंट है ना, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन, वो कोई पीछे नहीं रहे। इसीलिए मैं, और आपसे एक निवेदन है, नोट्स शेयर मत करना।
नोट्स शेयर मत करना, वरना आप किसी को नोट्स नहीं दे रहे हो, अपनी सीट दे रहे हो, अपनी सीट दे रहे हो। अपना ऐप शेयर मत करना। एक तो वो बंद हो जाए और बंद हो गया किसी का, मैं दोबारा चालू नहीं करूंगा, ये मैंने पहले सचेत कर दिया है कि कुछ लोग है ना शेयरिंग कर रहे हैं और जैसे ही हिंदी पॉइंट पे अपडेट आती है वो सारे बंद हो जाएंगे जो शेयर कर रहे हैं। उसके बाद फिर कह देंगे सर हमारे मोबाइल नया होगा, मेरी कोई गारंटी नहीं है, मैं इस बात को दिमाग में बिठा लेना। दूसरा, नैतिकता के नाते कह रहा हूं, आप याद रखना, ये भला जो कर रहे हो ना, भला तब करना जब खुद सेलेक्ट हो जाओ। अभी जो ये आप है ना अपने नोट्स और जो ऐप शेयर कर रहे हो ना, ये आप नोट्स शेयर नहीं कर रहे, आप अपनी सीट शेयर कर रहे हो। इस बात को दिमाग में बिठा लेना, ठीक है। खैर, बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर और शुभ रात्रि। कल मिलते हैं लाइव।